नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं crowseries की एक मज़ेदार comics काव काव। काव काव crowseries, लेखक TARUN KUMAR VAHI, चित्रांकन व रंग सज्जा MOHAN, संपादन मनीष गुप्ता। इच्छाएं जो इंसान के जन्म के बाद उसमें जन्म लेती हैं। मासूम बच्चों से लेकर सौ साल के बूढ़े की भी इच्छाएं हो सकती हैं और बहुत भाग्यशाली होते हैं वे लोग जिनकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं। लेकिन अगर कोई इंसान अतृप्त इच्छा मन में लिए इस संसार से कूच कर जाए तो? तो देखिए खून में चींटियां दौड़ाने वाला ये कॉमिक। रूपनगर की बरसात की एक रात। हम गरीबों के लिए बरसात, सर्दी और गर्मी का कोई मतलब नहीं। जिस दिन रेहड़ी लेकर ना निकलें उस रात भूख सब कुछ भुला देती है। भूख भी कई तरह की होती है, जैसे जुर्म की भूख। धंधे पानी का कोई मतलब नहीं, जिस दिन दाव लग गया अपने पेट का इंतजाम हो जाता है। क्यों भूरिया? ठीक कहता है काले, और अगर दाव यहाँ नहीं तो कहीं और तो लग ही जाता है। हा हा हा। वो देख बग्गड़, क्या ख्याल है, पत्ते उलटने से पहले भूख का इंतजाम भी कर ले। मगर रुपए तो सबके दाव पर लगे हैं और पत्ते हमने अभी उल्टे नहीं हैं। तुम आओ तो सही। तेज बरसात के थपेड़े उस फ्रूट सेलर के चेहरे पर और तेजी से पड़ने लगे। क्यों, ये अंगूर खट्टे हैं या मीठे? पैसे दिए तो खट्टे, नहीं तो मीठे। तब तो मीठे हैं। हा हा हा। जाने तो भैया, आज बरसात के कारण वैसे भी नुकसान हमारा ज़्यादा हुआ है। अबे हम क्या तेरे बाप की औलाद हैं जो हमें भैया कह रहा है? जल्दी कर काले, समेट जितने फ्रूट समेटते हैं। अनानास बहुत पसंद है मुझे। तेरे पास क्या है बे, निकाल। रहम करो भैया, जाने दो। अबे जाने तो हम तुझे देंगे ही, तेरा क्या अचार डालना है? चल एक दाव और खेल लूंगा। नहीं, मेरे पैसे मत छीनो। झन्नाटेदार हवा और तीर सी चुभती बारिश ऐसी जगहों को और ज़्यादा खौफनाक रूप देने में सफल रहती है। इधर चारों अब खेल के मूड में आ गए थे। ये अपने पैसे वापस मांग रहा है। हा हा हा। इसे इसकी फलों की रेहड़ी पर लाद कर इसके घर को रवाना कर देते हैं। हा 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 हा। काँव काँव। तेज हो गई थी कौवे की काँव काँव। इधर ढलान पर फिसलती जा रही रेहड़ी का एक पहिया उस खुले गटर के रास्ते में था। तभी दुर्घटना की आशंका से त्रस्त फ्रूट सेलर की आंखें अचरज से फट गई थी। आगे बढ़ने को उठे कदम उठे ही रह गए। किसी गड़बड़ी की आशंका से फुर्ती के साथ पलट गए थे भूरिया व काले। तभी काँव काँव बहुत ही कर्कश स्वर में चीख उठा था वह कौवा। लगातार छह घंटों से उस इमारत में गूंज रही थी गिटार की आवाज़। जुनून सा सवार हुआ पड़ा था गिटारिस्ट पर, गिटार वादक एंथनी, और उस वक्त दांत भींचकर चिल्ला पड़ा वह, damn it, relax Anthony, relax पापा। चौंक कर सिर उठाया उसने। अरे तुम दोनों यहाँ कब से खड़े हो? यही कोई पिछले तीन घंटे से। क्यों मम्मी? हाँ, और इस बीच तुमने एक गिलास पानी तक नहीं पिया।
मेरे लिए तब तक सब कुछ हराम है जूली, जब तक मुझे वैसा संगीत न मिल जाए जैसा कि देश भर में धूम मचा दे। और वैसा संगीत बनाने के लिए लिप्स नामक म्यूजिक कंपनी ने मेरे ऑर्केस्ट्रा डोरेमी और म्यूजिक किलर नामक ऑर्केस्ट्रा ग्रुप को चैलेंज किया है। इस चैलेंज का पारिश्रमिक पचास लाख रुपए होगा, यानी हम दोनों में से जो भी चैलेंजिंग म्यूजिक लिप्स को दे सका वो पचास लाख का भी मालिक होगा। और इसी के साथ शुरुआत होगी उसकी शानदार कैरियर की भी। मैंने निश्चय किया है कि ऐसा संगीत खोज कर ही दम लूंगा। आप मेरी उस पोयम पर धुन क्यों नहीं बना लेते पापा? ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार। हा हा हा। कहते हैं कि काला, कुरूप व गंदा सा वो कौवा अगर किसी की छत पर बैठकर अपने कर्कश स्वर में कांव कांव चिल्लाए तो उसके घर मेहमान का आगमन होता है। कांव कांव कांव। लेकिन अगर कौवा घर में ही घुस आए तो? उफ, ये कौवा कहाँ से घुस आया अंदर? मैं भगाती हूँ इसे। मम्मी, इसे पकड़कर पिंजरे में बंद कर लेते हैं। ये ऐसे नहीं मानेगा जूली, इसे मैं अपनी शॉटगन के छर्रों से भगाता हूँ। उफ, लगता है यह तुम्हारे संगीत को चैलेंज देने आया है एंथनी। कांव कांव। दिमाग की नसों में तीव्र गति से दौड़ता लहू उस एक शब्द से तुरंत रिलैक्स की मुद्रा में आ गया था। चैलेंज और दूसरे ही क्षण, हे, मिल गया, मिल गया वो संगीत जिसकी मुझे तलाश थी। जूली, मारिया, इस कौवे की बदौलत मुझे मिल गया वो चैलेंजिंग संगीत। अब तुम देखना मेरे जलवे। हा हा हा। अरे रे, संभल कर। मम्मी पापा, कौवा बाहर निकल गया। काश मैं इस कौवे को रोक सकता ताकि जब मेरा संगीत हिट होता तो मैं इसे मोती खिला पाता। तभी चीख पड़ी नन्ही मारिया, पापा जल्दी आइए पापा, कौवे को चील मार रही है। कौवे पर जबरदस्त आक्रमण किया था चील ने। शैतान चील, तुझे कौवे से दुश्मनी बहुत महंगी पड़ेगी। गजब का निशानेबाज था एंथनी। काव काव काव। नीचे गिरकर बुरी तरह छटपटाने लगा था कौवा। पापा, क्या ये मर जाएगा? नहीं, इसे कुछ नहीं होगा। मेरे नए संगीत की प्रेरणा है ये। इसे अंदर ले चलो एंथनी, इसके घावों को दवा की जरूरत है। और फिर, घबराओ नहीं, अब तुम बिल्कुल अच्छे हो जाओगे। पापा, अब मैं इसे कहीं नहीं जाने दूंगी, ये मेरे साथ खेलेगा। यह अभी पूरी तरह से नहीं उड़ पा रहा, इसके पंख क्षतिग्रस्त हो गए हैं। ये जरूर ठीक होगा। मम्मी, हम इसका नाम प्रिंस रखें? Very good name Maria. और फिर जबरदस्त उत्साह के साथ एंथनी जुट गया उस धुन को पूरा करने में। वेस्टर्न म्यूजिक की दुनिया में हंगामा मचा देगा ये क्रो संगीत। यह समय था धुन की रिकॉर्डिंग का। वाह, गजब का क्रो संगीत है ये तो। उधर उस कक्ष में प्रवेश करती मारिया चीख पड़ी, मम्मी मम्मी, प्रिंस, प्रिंस उड़ गया मम्मी। प्रिंस उड़ गया? नहीं, ये नहीं हो सकता। और तभी काव काव, देखा, वापस आ गया ना तुम्हारा प्रिंस। अब तो यह थोड़ा थोड़ा उड़ने भी लगा है। इधर चेहरे पर सफलता की मुस्कान लिए एंथनी ने मशीन से कैसेट निकाली। मास्टर्स बोल से डब की गई इस कैसेट को सबमिट करवाने की आखिरी तारीख भी आज ही है।
म्यूजिक किलर, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैंने बहुत मेहनत की है अपने संगीत को बनाने में। लेकिन म्यूजिक किलर, निसंदेह डोरेमी का संगीत आपकी संगीत रचना से कहीं उत्कृष्ट है। और जानते हैं सर, उसे इस संगीत की प्रेरणा कहाँ से मिली? एक कौवे से। लेकिन हाँ, तब उत्कृष्ट है हमारा संगीत जबकि एंथोनी का क्रो संगीत हमारे संगीत का रास्ता ना काटे। म्यूजिक किलर, अगर क्रो संगीत लिप्स को पसंद आ गया तो हम सबका भविष्य अधर में लटक जाएगा, क्योंकि लिप्स में हमारे संगीत की स्वीकृति के बाद हमें कई और बड़े बड़े म्यूजिक कॉन्ट्रैक्ट मिल सकते हैं। फिर हम सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। जैसे हमारे काम को फाइनेंस करता है बलवंत। मुझे भी ज़बरदस्त फ़ायदा होता है म्यूजिक किलर से। साइकिल टैक्सन जैसी पॉप सिंगर व डांसर के कारण भारी भीड़ उमड़ पड़ती है हमारे हर शो में। I am a street dancer. Butcher, जिसके कारण शो पर लगा हमारा पैसा कभी डूबता नहीं। किसकी हिम्मत है कि वो म्यूजिक किलर को शो के लिए अरेंज करे और फिर समय पर पैसा ना दे? तुम खुद ऑर्गेनाइजर हो, म्यूजिक किलर की नींव तुमने ही रखी है। और मैं प्रभु दयाल, जो अपनी छोटी ही सही संगीत कंपनी एचएमटी के जरिए तुम्हारे संगीत के ऑडियो कैसेट्स तैयार करके उन्हें देश भर में नाम देता हूँ। फिर जितना पैसा लिप्स हमें दे रही है उससे कैसेट बिके या ना बिके, हमारा भाग्य तो खुल जाएगा। हम एचएमटी के जरिए भी तो अपने संगीत को रिलीज करने का रिस्क नहीं ले सकते, क्योंकि उसके पिटने की सूरत में हमारा पैसा तो डूबेगा ही, लिप्स से मिलने वाला पैसा भी मारा जाएगा। इसलिए अगर हमारा बनाया संगीत लिप्स द्वारा अस्वीकार कर दिया गया तो म्यूजिक किलर के बिजनेस कैरियर का अंत हो जाएगा, यह बात पक्की है। मगर म्यूजिक किलर ऐसा होने नहीं देगा। सिगरेट के धुएं को छल्लों के रूप में छोड़ता हुआ गुर्रा उठा म्यूजिक किलर। डोरेमी का क्रो संगीत लिप्स तक एंथनी कभी नहीं पहुंचा पाएगा। बूचर, बहुत दिनों से तुमने हमारा कोई काम नहीं किया, तो अब किए देता हूं म्यूजिक किलर। और नागोरी, अब से तुम हमारे ही ऑर्केस्ट्रा के लिए काम करोगे। Okay music killer. उधर जूली ने रवाना किया एंथनी को। जीसस सफलता को तुम्हारे कदमों में लाकर डाल देगा एंथनी, और यह सब होगा हमारे प्रिंस के कारण। काव काव, मगर ये प्रिंस अचानक इतना शोर क्यों मचा रहा है? काव काव। अपने कमरे में पहुंचते ही थरथरा गई मारिया। उफ, शैतान बिल्ली, म्याऊं म्याऊं। चल दूर हट शैतान बिल्ली। प्यारे प्रिंस, अब मैं तुझे इस तरह खुला नहीं रहने दूंगी जब तक कि तुम पूरी तरह से उड़ने के काबिल नहीं हो जाते, इसलिए ये पिंजरा मैंने तुम्हारे लिए बनवाया है। उफ, तुम्हारे कांव कांव कानों में रुई ही डाल लेती हूँ मैं तो। और उधर उससे पहले कि दरवाजा बंद कर पाती जूली, धमाके के साथ जूली से आ टकराया दरवाजा। और कौन हो तुम? जानने वाले मुझे बूचर के नाम से जानते हैं, क्योंकि एक बार मैंने दो मासूम बच्चों के सिर काट दिए थे। ले आओ उस छोकरी को भी। मम्मी!
बेचैनी से पंख फड़फड़ा रहा था पिंजरे में प्रिंस। शहर की भीड़ भरी सड़कों से निकलकर अब एंथनी पहुंच चुका था हाईवे पर। आज तो एक एक मिनट बिताना मुझे भारी पड़ रहा है। जल्द से जल्द अपना क्रो म्यूजिक मैं लिप्स को सुना देना चाहता हूँ। अपनी कल्पनाओं की दुनिया से बाहर निकला एंथनी, क्योंकि हकीकत की दुनिया से उसका सामना होने वाला था। मुंह से बिना एक शब्द निकाले गुंडे ने एक तस्वीर को विंड स्क्रीन पर इस तरह चिपका दिया कि वो अंदर बैठे एंथनी को ही दिखती, जिसे देखते ही एंथनी के मस्तिष्क में चींटियां सी दौड़ने लगी। जूली, मारिया, उफ, ए रुको, ठहरो। बाज की तरह झपट कर उस तस्वीर को उतार लिया एंथनी ने। क्रो संगीत का मास्टर स्पूल लेकर नीचे दिए गए पते पर मिलो और ध्यान रहे, पुलिस को इन्फॉर्म करने की तुम्हारी कोशिश जीवन भर का पछतावा बन सकती है। ओह, तो यह काम म्यूजिक किलर ग्रुप का है, मगर मेरे ग्रुप के अलावा अभी किसी को क्रो संगीत के बारे में पता नहीं है। जरूर मेरे ग्रुप का कोई आदमी म्यूजिक किलर से मिल गया है, मगर कौन? कार वापस मोड़ने पर विवश हो गया था वह। संगीत मेरी जान है तो जूली और मारिया मेरी सांसें, मुझे उन्हें बचाना होगा। फिर मास्टर स्पूल लेकर जैसे ही चलने लगा एंथनी। काव काव, ओह, तुझे यहाँ जरूर मारिया ने बंद किया होगा। काव काव, तू अपना यहाँ ध्यान रखना प्रिंस, क्योंकि मैं जहाँ जा रहा हूँ पता नहीं वहाँ से जिंदा भी लौट पाऊंगा या नहीं। तेज कदमों से बाहर निकल गया एंथनी। अगर तेरे नसीब में मेरे हाथों से मोती खाना लिखा होगा तो ही वापस आ पाऊंगा। एंथनी का दूर तक पीछा करती चली गई प्रिंस की निगाहें। म्यूजिक किलर तुम्हारा यहाँ स्वागत करता है एंथनी। मास्टर स्पूल कहाँ है? मास्टर स्पूल मेरे पास है म्यूजिक किलर। जूली और मारिया कहाँ हैं? तुरंत स्टेज का अंधेरे में डूबा एक कोना रोशन हुआ। एंथनी, पापा, जूली, मारिया, घबराना नहीं, मैं आ गया हूँ, कुछ नहीं होगा तुम्हें। पापा, ये लोग बहुत गंदे हैं। तुम यहाँ क्यों आए एंथनी? ये मास्टर स्पूल तुम्हारी जिंदगी है, चले जाओ एंथनी, भाग जाओ। अरे मेरी जिंदगी तो तुम हो, तुम रहोगे तो न जाने कितने और क्रो संगीत में बुन लूंगा। म्यूजिक किलर, यह लो क्रो संगीत का मास्टर स्पूल और छोड़ दो मारिया को। इतनी भी क्या जल्दी है एंथनी, पहले ये पता तो लग जाए कि यह क्रो संगीत वाला ही स्पूल है। इसे सेट करो मैक। तभी, यह क्या हरकत है म्यूजिक किलर? यह हरकत करने पर हम मजबूर हैं एंथनी। यह धोखेबाजी है म्यूजिक किलर। प्यार और व्यापार में सब कुछ जायज़ है। एंथनी, अपनी बीवी और बच्ची के साथ अंतिम यात्रा पर जाने से पहले हम तुम्हें क्रो संगीत अवश्य सुनाएंगे, जिसे सुनते हुए ही तुम मरोगे, क्योंकि हेडफोन्स के जरिए तुम्हारे कानों को आवाज़ की उच्च फ्रिक्वेंसी प्रसारित की जाएगी, जो कि तुम तीनों के मस्तिष्क की नसों को झंझना कर तुम्हें एक संगीत में मौत देगी। हा हा हा। शुरू हो गया क्रो संगीत। म्यूजिक किलर, तुझे जो करना है मेरे साथ कर, जूली और मारिया को छोड़ दे कमीने।
मैं तुमसे कह रही थी कि मास्टर स्पूल मत सौंपो। प्रभुदयाल, कमीने, छोड़ दे उसे। अपने आखिरी वक्त में लोग भगवान का नाम जपते हैं और तू गालियां बक रहा है। ओह मम्मी! बलवंत ने आवाज की फ्रिक्वेंसी और बढ़ा दी। हा हा हा, थोड़ी देर में ही तुम्हारे दिमाग की नसें फट जाएगी। पापा, मारिया, मेरी बच्ची, उफ। बंधनों को तोड़ने के लिए उसने अपनी संपूर्ण शक्ति लगा दी, लेकिन हाथ लगी असफलता। बेबसी पर ठहाके उबल रहे थे शैतानों के गले से। क्रो संगीत सचमुच लाजवाब दिया है तुमने एंथनी, मैं कायल हो गया तुम्हारे फन का। लेकिन तुम सबका मरना इसलिए जरूरी है क्योंकि इस क्रो संगीत पर अब डोरेमी की नहीं बल्कि म्यूजिक किलर की मोहर लगेगी। बेहोश होकर झूल गई थी मारिया। जबरदस्त ढंग से चीख मारकर बेहोश हो गई जूली भी। जूली नहीं, जूली नहीं, उफ, अरे दरिंदो बस करो। और तब काव काव काव। किसी की निगाहें न गई थी प्रिंस पर, जिसकी आंखों में सुर्खी आई हुई थी, और ये सुर्खी मौत की थी। काव काव काव। ओह, दुश्मनों को अच्छी तरह पहचान गया था वो कौवा। काव काव। ये ये कौवा कहाँ से आ गया? उफ, आ, आ, मेरी आंख। साइकिल टैक्सन अपने शरीर को लचकाकर न केवल बच गया था बल्कि उसने कौवे को जड़ दिया था घूसा भी। उफ, ये तो कयामत की तरह आया है। झपट कर आगे बढ़ी वो काली प्रलय। और पर प्रिंस, शाबाश प्रिंस, तोड़ दी सारी तारें। अपनी तरफ से प्रिंस ने एंथनी के बंधने तोड़ने की चेष्टा की थी। संयोगवशी हेडफोन की वह तार आ गई थी उसकी चोंच में। प्रिंस की चोंच के झटके से खिंच गई सभी तारें। पलक झपकते ही यह सारा हंगामा मचा डाला था उसने। और तब जैसे होश आया सबको। चीख पड़ा नागोरी, खत्म कर दो इस शैतान कौवे को। यह वही कौवा प्रिंस है जिसने एंथनी को प्रेरणा दी थी। नागोरी, कमीने, गद्दार। डंडा भरपूर तेजी के साथ टकराया प्रिंस की खोपड़ी से। दर्द से तड़प उठा एंथनी। प्रिंस, भाग जा प्रिंस, ये दरिंदे तुझे मार डालेंगे। क्षीण होने लगी थी प्रिंस की सांसें। गुर्रा उठा म्यूजिक किलर। बूचर, इसे बाहर स्विमिंग पूल में डुबो दो। नहीं, उफ। प्रिंस के खून से नहा गया मंच। और इधर एंथनी को उसी अवस्था में फेंक दिया गया स्विमिंग पूल में। मैं मैं लौटूंगा, मैं लौटूंगा। चलो, अब कोई खतरा नहीं है। मेरे ख्याल से हमें इन सब लाशों को ठिकाने लगाने के लिए अपने इस हेडक्वार्टर को आग लगा देनी चाहिए, जिसे हम बाद में इंश्योरेंस से क्लेम कर लेंगे। आग लगा दी गई, लेकिन अपनी आखिरी सांस उसने टूटने न दी। पर प्रिंस, काव।
प्रिंस के हल्के से प्रयास से ही मारिया को होश आ गया था। शायद यह कमाल था उस रुई का, जिसे प्रिंस की कांव कांव से छुटकारा पाने के लिए उसने अपने दोनों कानों में ठूंस रखी थी। प्रिंस, कोशिश कर प्रिंस, रस्सी खोल या आग से जला दे, वरना मैं और मम्मी दोनों जल जाएंगे। मारिया का संकेत शायद समझ गया था प्रिंस। शाबाश प्रिंस, आजाद होकर बाहर निकल आई थी वह प्रिंस के साथ। आग, आग, मेरे मम्मी पापा अंदर हैं। जूली में प्राण बाकी थे अभी। उसे फौरन अचेत अवस्था में हॉस्पिटल पहुंचाया गया। इधर एंथनी की लाश बरामद कर ली पुलिस ने और पूरी कानूनी कार्रवाई के बाद जिसे दफना भी दिया गया। प्रिंस की हालत में इलाज के बाद काफी सुधार था और इधर कब्र पर मौजूद थी मारिया। पापा, आपने कहा था कि मैं लौटूंगा, आप तो कभी झूठ नहीं बोलते थे पापा, फिर आपने झूठ क्यों बोला? लौट आइए पापा, मैं आपका इंतजार करूंगी। काव काव। क्या एंथनी वापस लौट सका? जानने के लिए देखें प्रिंस क्रो। तब तक के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।